हिंदुस्तान जिंदाबाद। आइए आज के हम लोग इस वीडियो में जानेंगे कि mugal samarajya की स्थापना किसने की और कितना ईस्वी में की, यानी कि mugal samarajya के बारे में आज के हम लोग इस वीडियो के इस वीडियो में जानेंगे पूरा डिटेल से। mugal samarajya की स्थापना babar ने किया था। किसने किया था? babar ने किया था mugal samarajya की स्थापना। कब? 1526 ईस्वी में। 1526 ईस्वी में babar ने mugal samarajya की स्थापना की थी। अब हम लोग babar के बारे में कुछ जान लेते हैं कि babar थे कौन, इनके वंशज में कौन-कौन से लोग थे। babar, babar के पिताजी का नाम था उमर शेख मिर्जा और उमर शेख मिर्जा के पिताजी अबू सईद मिर्जा, इनके पिताजी का नाम अबू सईद मिर्जा था। यानी babar के दादाजी का नाम अबू सईद मिर्जा था। babar का पुत्र हुमायूं, यानी उत्तराधिकारी में हुमायूं था। हुमायूं का पुत्र akbar, akbar का पुत्र जहांगीर और जहांगीर का पुत्र शाहजहां और शाहजहां का पुत्र औरंगजेब था। और भी इसके बाद भी शासन थे, बट इतना तक औरंगजेब तक मजबूती से mugal samarajya का नेतृत्व हुआ। उसके बाद akbar द्वितीय वगैरह आए, उन लोग दो चार साल रहा, एक दो साल इधर उधर किया, फिर सब चले गए। उसमें अंग्रेज के शासन में उन लोग आए हुए थे, लेकिन कोई टिक नहीं पाए। तब हम लोग सबसे पहले babar के बारे में जानते हैं और babar के पिताजी के बारे में कुछ जान लेते हैं। babar ने 1526 ईस्वी में क्या किया, mugal samarajya की स्थापना की और दिल्ली के गद्दी पर बैठे। तो यह babar का पुत्र हुमायूं था। यह वही हुमायूं है जो babar के कहने पर अपने अपने चारों भाइयों में सभी राज्यों को अपने पिता के कथनानुसार बांट दिया था। और हुमायूं का पुत्र akbar, akbar का पुत्र जहांगीर और जहांगीर का पुत्र शाहजहां। यह वही शाहजहां है जो अपने महबूबा के याद में ताजमहल बना दिया, जिसपे आज लोग तरह तरह के शॉर्ट वीडियो रील्स बनाते हैं कि तुम मर जाता हम भी ताजमहल बना देंगे। और शाहजहां का पुत्र यह औरंगजेब, यह औरंगजेब भी वही औरंगजेब है जिन्होंने अप, अपने गद्दी के लिए अपने गद्दी के लिए अपने बाप को बंदी बना लिया था। यह वही चोट्टा बहुत कमीना था पहले, और इसका शासन सोलह सौ अंठावन से सत्रह सौ सात ईस्वी तक किया, यानी लगभग ये पचास साल तक चोट्टा शासन किया। इस छोट था, अपने सभी भाई में छोट था, लेकिन इसके कमीने हरकत की वजह से अपने बाप को बंदे बना के खुद गद्दी पर बैठ गया। खैर कोई बात नहीं, ये सब होते जाते रहता है, इतिहास की बात है। अभी रहता तो इसका टंगरी पकड़ के लोग खींच देता। उमर शेख मिर्जा फरगना राज्य के शासक थे।
babar का जन्म चौदह सौ तिरासी ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? babar का जन्म चौदह सौ तिरासी ईस्वी में हुआ था और चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में इन्होंने अपने कार्यभार संभाल लिया, यानी कि फरगना राज्य का नेतृत्व करने लगे। कब? चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में। महज ग्यारह साल के उम्र में इन्होंने अपना कार्यभार संभाल लिया। और आज के बच्चे सब पंद्रह से बीस साल तक भी खेलते रहते हैं, उन्हें घर का से कोई मतलब नहीं रहता है, ये पूरा राज्य के राजा बन गए महज ग्यारह साल की उम्र में। और babar पहले अफगानिस्तान के थे, अब इन्होंने धीरे धीरे भारत में हिंदुस्तान पर कब्जा करने लगे। अब वो कैसे किए इसके बारे में जानते हैं। babar कुल टोटल भारत पर पांच बार आक्रमण किया। कितने बार? पांच बार आक्रमण किया babar. पहला आक्रमण इनका था पंद्रह सौ उन्नीस ईस्वी में। पंद्रह सौ उन्नीस ईस्वी में इन्होंने पहला आक्रमण भारत पर किया, जहां ये दो राज्य को अपने कब्जे में ले लिया। कितने? दो राज्य को अपने कब्जे में ले लिया। इसके बाद, इसके सात साल बाद पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में इन्होंने पुनः भारत में आक्रमण किया और पानीपत का युद्ध लड़ा। कहाँ? पानीपत का। अभी पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में इनकी सबसे बड़ी जीत हुई। कब? पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में। पानीपत का प्रथम युद्ध पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में लड़के इन्होंने भारत से बहुत बड़ा साम्राज्य हासिल कर लिया और अपने राज्य, और ये दिल्ली के राजगद्दी पर बैठ गए। ये दिल्ली में राजगद्दी पर बैठ गए पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में। पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में दिल्ली में राजगद्दी पर बैठ गए। इसके पश्चात क्या हुआ, अब हम लोग इन घटनाओं को देखते हैं। अब हम लोग जानेंगे babar द्वारा लड़े गए प्रमुख युद्ध के, यानी babar कौन-कौन से प्रमुख युद्ध लड़े थे। पहला इन्होंने पंद्रह सौ उन्नीस ईस्वी में लड़के दो राज्य को तो मिलाया ही था। ये मुख्य रूप से सबसे बड़ा युद्ध पहला युद्ध कब लड़े थे, यानी पानीपत का युद्ध पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में। पानीपत का युद्ध यह बहुत ही बहुत ही बहुत बहुत फेमस, यानी कि यह बहुत फेमस क्वेश्चन है। इसका बहुत से एग्जामों में यह पूछा जाता है। एसएससी वगैरह के एग्जाम हो गया और रेलवे हो गया, ये सब एग्जामों में ये सब क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन का क्वेश्चन का भरमार रहता है। इसलिए पानीपत का प्रथम युद्ध बहुत फेमस है।
यानी पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 ईस्वी में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। किसके बीच? इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। तो 1526 ईस्वी में बाबर ने इस युद्ध को जीत लिया और ये, ये चोट्टा 1526 में जब जीता तब ये माना नहीं, ये चोट्टा फिर से आक्रमण कर दिया 1527 ईस्वी में। किस पे? खानवा का युद्ध अब लड़ गया। कौन सा युद्ध? खानवा का युद्ध 1527 में। एक के साल में चोट्टा ही संभल गया और फिर 1527 में खानवा का युद्ध लड़ गया। अभी इसमें भी जीत गया। इसमें इब्राहिम लोदी को हराया था और इसमें राणा सांगा को हरा दिया। किससे? 1527 ईस्वी में खानवा के युद्ध में राणा सांगा को हरा दिया। 1526 ईस्वी में इब्राहिम लोदी को हराया था। और इब्राहिम लोदी मध्यकाल के ऐसे शासक थे कि युद्ध भूमि में युद्ध करते हुए मारे गए थे। मध्यकाल के पहले ऐसे शासक थे वो इब्राहिम लोदी। और उनके साथ उनका मित्र विक्रमजीत भी मारा गया था युद्ध भूमि में। ग्वालियर के जो राजा थे वो भी मारे गए थे। 1527 ईस्वी में छोटा फिर आक्रमण करके अब राणा सांगा को हरा दिया। राणा सांगा को हरा दिया इसमें, इसमें राणा सांगा को हरा दिया। अब इसको, इसको, इसको तो युद्ध भूमि में मार दिया था इब्राहिम लोदी को। अब इसमें राणा सांगा को चोट्टाई युद्ध भूमि में मारा ही नहीं, इसको बंदे बना के घर ले ले आया। कहाँ? ये घर लेते आया और राणा सांगा को 1527 ईस्वी में बंदी बनाया। और 30 जनवरी 1528 ईस्वी को, 30 जनवरी 1528 ईस्वी को ये चोट्टा इतना बदमाश था बाबर कि बाबर इतना बदमाश था कि 1530 जनवरी 1528 ईस्वी को राणा सांगा को जहर दे दिया और इसको जहर दे के मार दिया राणा सांगा को। अब ये युद्ध के बाद ये चोट्टा का ज़्यादा क्षति तो हुआ नहीं, आसानी से जीत गया था। उसके बाद फिर इसको 1528 ईस्वी में फिर इसको खुजली काटा और फिर ये युद्ध करने के लिए दौड़ पड़ा और अब चंदेरी का युद्ध लड़ गया। चोट्टा ये भी जीत गया, अब 1528 वाला भी जीत गया। इसमें ब-, ये बाबर था, इसमें मेदिनी राय को हरा दिया। मेदिनी राय भी बुरा तरह से हार गए। अब इसमें भी इसका खुजली शांत नहीं हुआ, ये फिर अब पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में फिर से आक्रमण कर दिया। किसमें? घाघरा का युद्ध अब लड़ गया। पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में घाघरा का युद्ध लड़ गया।
अब इस युद्ध के जीतने के बाद भगवान भी सोचे कि चोटा जब तक ही रहेगा तब तक ये सब युद्ध यह तेरे जीतले भूलेगा, तो ये चोटा ककरो अकेले पूरा राज करेगा, ककरो देगा है ये नहीं शासन करने। तो पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में घाघरा के युद्ध जीतने के बाद पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में भगवान बोले कि अब तुम अपने युद्ध जीत, अब तुम्हारे साथ मानव जगत नहीं सूर जगत यानी देवता जगत में तुम्हारा युद्ध होगा। और पंद्रह सौ तीस ईस्वी में खेल के दौरान, इसमें खेल के दौरान घोड़ा पर से खेल रहे थे और वहीं से गिरे और भगवान को प्यारे हो गए। किन्हें? भगवान को प्यारे हो गए। और पंद्रह सौ तीस ईस्वी में इन्हें भगवान अपने पास बुला लिया, बोला चलो अब तुम्हारा, दिसंबर पंद्रह सौ तीस ईस्वी में बोला चलो अब तुम्हारे समय हो गया, अब पंद्रह सौ इकतीस ईस्वी को तुम बर्बाद मत करो। और ये भगवान को प्यारे हो गए पंद्रह सौ तीस ईस्वी में बाबर। लगातार चार युद्ध, चार बड़े बड़े युद्ध को इन्होंने जीते और अपने नाम किए। उसके बाद इनका उत्तराधिकारी हुआ कौन? हुमायूं हुआ। Akbar का उत्तराधिकारी यहाँ हुमायूं हुआ, हुमायूं हुआ इसका उत्तराधिकारी। अब हम लोग जानते हैं बाबर द्वारा लड़े गए प्रमुख युद्ध का trick, यानी इसको आसानी पूर्वक याद कैसे रखेंगे। इतना तो हम लोग जान गए कि बाबर इतना युद्ध लड़ा था मेन मेन, अब इसको हम लोग याद कैसे रखेंगे उसका trick भी मैं बता देता हूँ। पान खो चल घर, यानी पान से पानीपत का युद्ध, खा से खानवा का युद्ध, चल से चंदेरी का युद्ध, घर से घाघरा का युद्ध। अब इतना आसान हो गया याद रखना। पान खो चल घर, पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में पानीपत, पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में खानवा, पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी में चंदेरी, पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में घाघरा का युद्ध। बाबर की जब मृत्यु हो गई पंद्रह सौ तीस ईस्वी में, दिसंबर पंद्रह सौ तीस ईस्वी में, तो इनके शव को सर्वप्रथम आगरा के आराम बाग में दफना दिया गया था। कहाँ? आगरा के आराम बाग में दफना दिया गया। लेकिन इसके बेटा सबको सुकून नहीं मिला चोट्टा को। क्या क्या दफनाने के बाद फिर यहाँ से खोद कर चोट्टा उसका जहाँ से आया था वहीं पहुंचा दिया।
बोला इसको यहाँ ठीक नहीं रहेगा, हम लोग कभी युद्ध उद्ध हार जाएंगे तो इसको कोई निकाल के मारेगा तो babar को, इसलिए इसका बेटा सब इसको डर से वापस अफगानिस्तान ही पहुंचा दिया। यानी आगरा के आराम बाग में इसका शव को सर्वप्रथम दफनाया गया था, फिर यहाँ से खोदकर इसको अफगानिस्तान यानी कि काबुल में जाके दफना दिया गया। इसका उत्तराधिकारी हुमायूं हुआ। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में हुमायूं के बारे में जानेंगे कि हुमायूं का कितना से कितना तक शासनकाल रहा, क्या उनके जीवन में प्रमुख घटनाएं रही और क्या मुख्य बातें रही, कितने भाई थे, ये सभी चीज़ हुमायूं के बारे में हम लोग जानेंगे नेक्स्ट वीडियो में विस्तार से।